नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel vidhiteria में। दोस्तों मैं हूं एडवोकेट मंजीत त्रिपाठी। दोस्तों आज के इस video में मैं आप सभी से ये पूछना चाहता हूं कि 11 दिसंबर को Lok Adalat लगी थी, आप लोगों के साथ क्या-क्या हुआ, आप अपने एक्सपीरियंस को शेयर करिए। यहाँ आज के इस video में मैं आपको कुछ बातें ऐसी बताऊंगा कि जो बहुत ही चौंकाने वाली हैं। बहुत सारे लोगों का कमेंट आया कि सर हम Lok Adalat गए थे, हमारे साथ ऐसी प्रॉब्लम हो गई, हम क्या करें, इसके आगे हम क्या करें। तो आज के इस video में जो आपकी जेन्युइन समस्या है, जो जेन्युइन प्रॉब्लम है, उसको मैं आपको टेक्निकली रूप से बताऊंगा। साथ ही साथ आप अपने जो भी क्रेडिट कार्ड के Loan हैं, जो भी आपके Personal Loan हैं, आप उनका settlement Lok Adalat में अच्छी तरीके से कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या स्टेप्स हैं, इसको भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये video आपको पूरा देखना है और अंत तक देखना है, तभी आपको सारी बातें समझ में आएंगी। तो दोस्तों चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी चैनल पे कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है कि जैसा कि मैंने अपना एक वेबसाइट बनाया हुआ है जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और जिसका कि लिंक आपको वीडियो के स्क्रीन पे भी दिख रहा है। आपको सीधे कुछ नहीं करना है, W W dot vidhiteria dot com यही मेरे वेबसाइट का नाम है, यही मेरा यू आर एल है। आपको वहाँ जाना है। यदि आप वहाँ जाते हैं और विजिट करते हैं तो आपको Loan संबंधित सारी प्रॉब्लम्स भी आपको वहाँ पढ़ने को मिल जाएंगी, वहाँ देखने और समझने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों हमारे वेबसाइट पे विजिट करिए और उसको लाइक करिए, कमेंट करिए और फॉलो भी करिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों देखिए, बहुत सारे लोगों के ये कमेंट्स आए कि सर हमने 11 दिसंबर को Lok Adalat में अप्लाई किया था अपने क्रेडिट कार्ड के Loan को या फिर अपने kcc loan को या फिर अपने Personal Loan, इन तीनों लोनों को हमने सेटल करने के लिए वहाँ पे हम गए, लेकिन हमारे साथ कुछ प्रॉब्लम्स हो गई। कुछ लोगों ने तो ये कहा है कि सर वहाँ पे कोई बात भी नहीं कर रहा था और सीधे बस हमसे रिकवरी एजेंट ही बात कर रहे थे। कुछ लोगों का ये कहना था कि सर हमको अंदर नहीं जाने दिया गया, हम मजिस्ट्रेट से नहीं मिल पाए। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि सर बैंक वाले बहुत कम पैसे छोड़ रहे थे तो हम क्या करें। कुछ लोगों का ये भी कहना था कि सर हमने एप्लीकेशन लिख करके नहीं ले गए, हम वहाँ पे बात ही नहीं कर पाए, हम किससे बात करें। तो यहाँ पे आपको बहुत ही ध्यान देने वाली बात ये है कि आपको सिर्फ और सिर्फ Lok Adalat पे ही डिपेंड नहीं होना है, यहाँ पे अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से करनी है। देखिए मैंने फ़ोन पे बहुत सारे लोगों को कुछ टिप्स दिए थे, अब पब्लिकली वो टिप्स आपको देना पॉसिबल नहीं है, नहीं तो हमारे के खिलाफ भी कुछ हो सकता है। देखिए, बैंक्स होते हैं वो काफ़ी चालाक होते हैं, वह आपको लीगल नोटिस भेजते हैं, आपको Lok Adalat की नोटिस भेजते हैं कि हम आपके Loan का settlement करना चाहते हैं, आप Lok Adalat में इतने तारीख को आइए, आपका settlement हो जाएगा। लेकिन क्या वहाँ पे वास्तव में जिस प्रकार से आपको उम्मीद होती है कि आपका वहाँ पे 50%, 25%, 40%, 30% जो छूट मिलती है, क्या वो मिलेगा? देखिए, यहाँ पे मैं आपको पूरी बात क्लियर बता दूं कि कुछ ऐसे बैंक होते हैं जिनके रवैये अच्छे नहीं होते हैं, उनके या तो रिकवरी टीम ऐसी होती है या फिर उनके जो लीगल एडवाइज़र होते हैं या फिर उनके जो क्रेडिट के जो मैनेजर होते हैं या फिर जो ऐसे बंदे होते हैं जो बैंक की तरफ से आपके साथ बातचीत करते हैं, तो उनकी रवैये की वजह से बैंक का इमेज ख़राब होता है। जब कस्टमर से जब बैंक का सही एम्प्लॉय नहीं मिलता है या फिर बैंक का कोई ऐसा एम्प्लॉय भी नहीं होता है लेकिन वो रिकवरी वाले होते हैं, फील्ड ऑफिसर होते हैं, तो वो जब बॉरोवर से मिलते हैं और बॉरोवर से कहते हैं कि तुम्हारा तो एक रुपया माफ़ भी नहीं होगा, तुम्हारा settlement इतने में नहीं हो सकता है, तो वो ये सोचता है कि Lok Adalat सबसे बेकार चीज़ होती है, यहाँ पे settlement नहीं होता है। तो यहाँ पे आपकी सबसे बड़ी गलती ये होती है कि आपको उस फील्ड ऑफिसर पे ही भरोसा हो जाता है। देखिए, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी लेकिन सच्चाई को भी आपको ज़रूर जानना चाहिए। देखिए, Lok Adalat में जब आप जाते हैं तो आपका काम है मजिस्ट्रेट से मिलना। जहाँ पे मजिस्ट्रेट बैठे होंगे, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि नए नए मजिस्ट्रेट जो होते हैं वो कहते हैं कि हम इसका इंटरफेरेंस नहीं कर सकते हैं। तो आप ऐसे मजिस्ट्रेट की भी कंप्लेन कर सकते हैं कि सर हम तो वहाँ गए लेकिन हमारा वहाँ पे कोई सुनवाई नहीं हुआ। इसका कंप्लेन कहाँ पे करना है, इसका कंप्लेन आप अपने कोर्ट में भी कर सकते हैं। ऐसे मजिस्ट्रेट्स के वाक्यों को आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल भी हताश और निराश ना हो। बैंक का कोई भी कर्मचारी यदि आपके साथ बातचीत करता है तो पहले आप देख लें कि वह कौन सा कर्मचारी है, क्या वो बैंक का रेगुलर कर्मचारी है या फिर फील्ड ऑफिसर है या फिर रिकवरी का बंदा है। आपको मजिस्ट्रेट से मिलना है, आपको सीधे मजिस्ट्रेट के पास जाना है जहां पे मजिस्ट्रेट बैठे होंगे। अगर वहां पे आप चले जाते हैं तो वहां पे आपको, जैसा कि हम हर वीडियो में आपको बताते हैं कि आपको एक एप्लीकेशन लिख करके ले जाना है, वो एप्लीकेशन को देना है, वो एप्लीकेशन देखेंगे और फिर आपके Loan का settlement कर देंगे। आपकी बातों को वो मानेंगे, वो मानने के लिए बाध्य हैं क्योंकि इसीलिए Lok Adalat लगाई जाती है।
अब आप फील्ड के ऑफिसर से मिल लेंगे या फिर बैंकों के वकील से मिल लेंगे या फिर बैंकों के ऐसे एम्प्लॉय से मिल लेंगे जिसका बैंक से कोई ताल्लुकात नहीं है, बस वो अपने दो परसेंट तीन परसेंट काम के लिए आपसे मिल करके आपको डराता है कि भाई आपका तो हम एक रुपया भी नहीं छोड़ेंगे। तो ऐसे लोगों से आपको नहीं मिलना है, आपको मिलना है बैंक के जो भी कर्मचारी हैं उनसे मिलना है और साथ ही साथ आपको मजिस्ट्रेट से मिलना है जो कि आपके हेल्प करने के लिए वहाँ पे बैठे हुए हैं। अब आप किसी भी बैंक के ऐसे एम्प्लॉय से मिल लेते हैं लेकिन आपको रिजल्ट पॉजिटिव नहीं मिलता है तो आप कहते हैं कि Lok Adalat बेकार होती है। बहुत सारे लोगों के पॉजिटिव कमेंट आए हैं कि सर आपके कहने पे हम लोग Lok Adalat गए और हमारा वहाँ पे 50% तक डिस्काउंट हो गया। जो हमारा 4 लाख का Loan था वो हमारा 80-90 लाख या 1 लाख में या 2 लाख में जिस तरीके से उनको सुविधा हुई उतने में ही उनका settlement भी हो गया। तो दोस्तों आप सबसे पहले जेन्युइन चीज़ें देखिए, जानिए, इसके कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी होती हैं और कुछ नेगेटिव भी होती हैं। तो आप Lok Adalat पे भरोसा रखिए, आपका इस बार settlement नहीं हो पाया तो नेक्स्ट टाइम भी आपका settlement हो जाएगा। अब नेक्स्ट टाइम कब Lok Adalat लगेगी इसका जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं एक वीडियो बना करके आप लोगों को बता दूंगा। तो दोस्तों आपको बताना है कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा 11 दिसंबर वाले Lok Adalat में। आप कमेंट सेक्शन में जा कर के अपनी बात बता सकते हैं। दोस्तों यदि आपने कोई भी Loan लिया है, कोई भी प्रॉब्लम है, sarfaesi act से संबंधित प्रॉब्लम है, तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर से संपर्क कर सकते हैं और साथ ही साथ घर बैठे ही अपने लिए एक लीगल एडवाइस ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।